क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है arbi ki sabzi जो झटपट बन जाती है तथा बनाना बहुत ईजी होता है। थोड़ी सामग्री द्वारा इसको हम बना लेते हैं। चलिए दोस्तों, हम आप इसे मिल के बना लेते हैं। हमने साढ़े तीन सौ ग्राम arbi ली है। इस arbi के द्वारा अगर आप सब्जी बनाते हैं तो बहुत टेस्टी सब्जी बनती है। पहले हमने कच्ची arbi ली है। इस पूरी arbi को हमने चाकू की सहायता से इसकी ऊपरी छिकले को निकाल देना है और इस तरह इसकी पूरी छिकले को हम ऊपर से निकाल देते हैं। निकालने के बाद सारी arbi इस तरह हमने तैयार कर लेनी है। तैयार करके उसको दो पानी से धुल के तैयार कर लेती है। देखिए इस तरह arbi तैयार हो गई है। इस arbi को हमने चाकू की सहायता से छोटे टुकड़े गोल गोल में काट लेना। जैसा अगर आप पसंद करते हो तो आप इसको लंबाई में भी काट सकते हैं। इस तरह एक arbi में तीन से चार टुकड़े निकलेंगे। पूरी arbi इस तरह से कट के तैयार हो गई है। दो हमने प्याज ली है और एक इंच अदरक का टुकड़ा है, दो लाल मिर्च है, दो हरी मिर्च है, आठ से दस हमने लहसुन लिया है। सबसे पहले प्याज को छोटे टुकड़े में काट लेते हैं तथा अदरक को भी छोटे टुकड़े में हमने काट लेना है। एक हम मिक्सी का जार ले लेते हैं जिसके अंदर हमने सारी सामग्री को डाल देना है और इस तरह सारी सामग्री इसके अंदर हमने डाल दी। डाल के बढ़िया इसका पीस के पेस्ट तैयार कर लेते हैं। हाँ, और ये देखिए हमने ढक्कन लगा दिया, इसको पीस के बढ़िया पेस्ट इसका तैयार हो गया। इस सारे पेस्ट को हमने एक कटोरी के अंदर निकाल के रख लेना है और ये देखिए इसके अंदर हमने निकाल लिया। सारी सामग्री हमने तैयार करके रख ली। arbi हमने छोटे टुकड़े में काटी, प्याज को भी हमने पीस के तैयार कर लिया। दही हमने लिया, इस सब्जी को दही द्वारा बनाएंगे। एक टेबलस्पून सब्जी मसाला, एक टेबलस्पून नमक है, आधा टेबलस्पून से थोड़ा ज़्यादा अजवाइन है तथा आधा टेबलस्पून हल्दी है और हमने एक पिंच हींग लिया है। हींग को भी सब्जी में डालेंगे, उससे इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। सबसे पहले गैस पे हमने एक कढ़ाई रख देनी है। कढ़ाई में हमने करीब तीन टेबल स्पून तेल डाल देना। बहुत तेल डाल के सब्जी को नहीं बनाते हैं। तीन टेबल स्पून इसमें हमने तेल डाल दिया। तेल गर्म हो गया है। अब इसके अंदर हम हींग डाल देते हैं। अब इसके अंदर हमने आधा टेबल स्पून से जो थोड़ा ज़्यादा अजवाइन ली उसको डाल देते हैं। डालने के बाद इसको सारी को हमने चला देना है। अब इसके अंदर हमने arbi के जो छोटे टुकड़े काट के रखे उसको भी डाल देते हैं। सारी सामग्री को अच्छी तरह से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद इसको हमने ढक देना है। तेल अजवाइन अच्छी तरह से arbi मिल गया है। अब इसको हम ढक देते हैं करीब तीन से चार मिनट के लिए। बीच बीच में एक दो बार arbi को हम चला देते हैं और ये देखिए भुन की इस तरह arbi तैयार होगी। अब इसके अंदर हमने आधा टेबल स्पून नमक डाल देना है। नमक डाल के इसको हम चला देते हैं। दोबारा से इसको दो मिनट के लिए फिर ढक देते हैं, पर बीच बीच में इसको चला लेते हैं। और ये देखिए भुन के arbi इस तरह से तैयार हो गई है। इसको दोबारा से हमने पूरी सब्जी को चला लेना है। देखिए कितनी बढ़िया सब्जी भुन गई है। अब इसके अंदर हमने आधा टेबल स्पून हल्दी मसाला मिला दिया है। साथ ही साथ एक टेबल स्पून हमने इसमें सब्जी मसाला मिला दिया। सब्जी मसाला का लिंक पहले हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स तथा आई बटन पे दे दिया, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। एक मिनट तक हमने पूरे मसाले को भून के तैयार कर लेना है। अब इसके अंदर हमने प्याज के पेस्ट को डाल देना है। इस पेस्ट को डाल के अच्छी तरह से इसको हम मिला लेते हैं और मिलाने के बाद इसके अंदर जो आधा टेबल स्पून हमने नमक बचा के रखा था, उसको अब इस प्याज के साथ हम मिला देते हैं। और इस तरह पूरे नमक को डाल के हमने पूरी सब्ज़ी को अच्छी तरह से चला लेना है और फिर इसको हम ढक देते हैं। जब तक मसाला भुनता रहता है तब तक इसको लो और मीडियम फ्लेम पे हम भूनते हैं, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं भूनते। इस तरह हमने मसाले को चलाते हुए करीब दो से तीन बार चलाया है। और देखिए पूरा मसाला भून के बहुत थोड़े से तेल के द्वारा ही सब्ज़ी बन के तैयार होती है, साथ ही साथ उतनी टेस्टी होती है। इस तरह हमने पूरे मसाले को भून के तैयार कर लिया। मसाला हमारा भून के तैयार हो गया है। इसके अंदर 200 से 250 एमएल हम पानी डाल देते हैं और पानी डालने के बाद पूरी सब्ज़ी को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। arbi तो भुनते भुनते ही पहले ही पक चुकी है, पर पानी के द्वारा थोड़ा सा पका लेते हैं। उबाल आने के बाद फ्लेम को हम लो कर देते हैं, दो मिनट इसको ढक के पका देते हैं। दो मिनट हो गए सब्ज़ी को पके हुए। देखिए कितना बढ़िया सब्ज़ी पक के तैयार हो गई। अगर आप खट्टा नहीं पसंद करते तो ऐसी सब्ज़ी को खाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। अब इसके अंदर जो हमने दही ली है, एक कटोरी मथ के उसको इसके अंदर मिला देते हैं। फ्लेम को एकदम हमने लो रखना है उबाल आने तक। इस तरह आप अगर दही मिलाएँगे तो सब्ज़ी में आपकी दही फटेगी भी नहीं और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। उबाल आ गया, अब इसको हमने ढक देना है। ढक के करीब दो मिनट के लिए पका लेना है और पकने के बाद देखिए इस तरह परफेक्ट सब्ज़ी बन के तैयार होगी। खाने के लिए बहुत टेस्टी होती है। अब हमने इसको जो है प्लेट के अंदर निकाल लेना है। बहुत टेस्टी arbi ki sabzi लगती है। अगर रेसिपी अच्छी लगे, वीडियो पसंद आए दोस्तों तो ज़रूर लाइक करिएगा। प्लीज़ दोस्तों, अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना। अपने दोस्तों, मित्रों, यारों तथा अपनों के साथ इसको शेयर करना और मुझे कमेंट करके बताइए इस तरह आपने बनाई तो कैसी लगी। प्यार से अगर आप कोई भी खाना अपने घर, परिवार, बच्चों तथा अपनों के लिए बनाते हो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ shweta paak kala में। बाय दोस्तों एंड टेक केयर।